वो नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA और अब आ गए अपन लोग अपने नेक्स्ट चैप्टर में INTERNATIONAL FINANCIAL MANAGEMENT, 8 to 10 marks का weightage for sure. Okay, before moving ahead, yes, please ensure that you are liking and sharing it with your colleagues and uh, juniors alike. And uh, कैसा लग रहा है आप लोग को सेशंस अभी तक जितने भी हुए हैं? मेरे को काफी मजा आ रहा है ये सेशंस रिकॉर्ड करने। मुझे लग रहा है यार बस ये चलता जाए एंड इससे जितने लोगों को हेल्प हो बहुत अच्छा होगा। Do join the Telegram channel guys, description में या कमेंट्स में लिंक है, because वहां पे एग्जाम तक तुम लोग के साथ मैं एमसीक्यू रिलेटेड चीजें डिस्कस करने वाला हूं, थ्योरी रिलेटेड चीजें डिस्कस करने वाला हूं। मेरा कोई नया वीडियो आया तो ऑब्वियसली बेल आइकन क्लिक करके रखना, वो तुम लोग को अपडेट आएगा। So it will all be very very beneficial. Also ये चैप्टर भी काफी इंपॉर्टेंट है थ्योरी के लिए। सो, अगर इसका भी थ्योरी करवाना हो तो मुझे कमेंट करना, मैं जरूर जरूर करवाने में इंटरेस्ट रखता हूँ, but it all depends how how you all want it, right guys? तो चलो अब स्टार्ट करेंगे इस सेशन को। एंड मेरे को अब ये बार और एक चीज जाननी है। uh, मैं प्लान कर रहा हूं, तुम लोग मुझे कमेंट में करके बताना कि should I not, should I और should I not. AFM के जो बोर्ड ऑफ स्टडीज के जो एमसीक्यू उन्होंने लिस्ट निकाला है ना, उसका chapter to chapter every day half an hour session live, live on YouTube, से evening 8 to 8:30 live on YouTube, half an hour में जो जितना भी एमसीक्यूज है 20-25 जो भी हर एक चैप्टर में है वो एक साथ लेके मैं उसको कंप्लीट कर दूं, क्योंकि अब रिवीजन सेशंस अपने कंप्लीट हो गए तो अपने को आइडिया आ गया है पूरा भाई चैप्टर टू चैप्टर, राइट। थोड़ा बहुत तुम लोग ने भी प्रैक्टिस किया ही होगा। सो, अब यार वो एमसीक्यूज अपने को पता है कि इंस्टीट्यूट का एमसीक्यू है तो उसमें से क्वेश्चन आने का चांसेस है, और प्लस वो एमसीक्यू डिस्कस करते करते इधर उधर की और कंटेंट रिलेटेड बातें भी हो जाएगी, तुम्हारे लिए हेल्पफुल होगा। और भी मैं बताते ही रहूंगा कि भाई ये ऐसा एमसीक्यू में ऐसा चेंज करके ऐसा भी पूछ सकते हैं। So this is what I am planning, you let me know in the comments box के हाँ सर लेना चाहिए एमसीक्यू सेशन यस और नो। सो आप लोगों को खाली कमेंट करके बताना है MCQ live session yes, and definitely based on it I will take it. ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। काफी अच्छा है ये चैप्टर भी है, इजी, फटाफट हो जाएगा, हार्डली बना and will be done. R A D R है, इन्फ्लेशन है, raising funds through GDR important concept है, so all of this. Plus इसका थियोरी भी आ सकता है, एक नेटिंग करके एक क्वेश्चन है जो आपके एमटीपी में है। एमटीपी में उन्होंने क्वेश्चन पूछा है रिलेटिंग टू नेटिंग, उससे रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है नेटिंग के रिलेटेड। और ये देखो पूरा का पूरा इसका एक्सप्लेनेशन है and you will get this question in MTP. तो कहां पे क्या चीज आ जाएगी पता नहीं है, फिलहाल अपने को तो स्टार्ट करना है अपना ये session relating to INTERNATIONAL FINANCIAL MANAGEMENT। चलो छोटा सा है, दो तीन बार सुन लेना एग्जाम के पहले, Magic book ओपन कर लो, नहीं है तो भी ऑर्डर कर लेना, नहीं है तो फिर pdf तुम लोग को टेलीग्राम से मिल ही जाता होगा। And, uh, better if, if, if you order this, do it right now, because अभी तुम लोग ऑर्डर कर लोगे तो उतनी बार ज्यादा रिवाइज कर पाओगे उसमें से, and you will have 1.5 days का स्ट्रेटेजी रेडी विथ यू। चलो let's, let's start with the session. So basically IFM क्या है? It is nothing but capital budgeting plus forex is equal to international financial management. So वैसे तो अपने को कैपिटल बजटिंग करके एक चैप्टर है जिसमें अपन लोग ने काफी डिटेल में चीजें पढ़ी हुई है, मालूम है एनपीवी कैलकुलेट करना होता था, यहाँ पे भी अपने को वैसे ही एनपीवी कैलकुलेट करना है, बट कुछ चीजें हैं जो काफी पिक्यूलियर है for this chapter which is different from the typical capital budgeting thing, and बस उसी को अपने को ध्यान में रखना है। Small chapter but relevant, because कई कबार 8 मार्क्स के डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं फ्रॉम दिस चैप्टर। सो आपके पास एक थरो नॉलेज होना चाहिए। बाय डिफॉल्ट जब फॉरेक्स इन्वॉल्व होना तो उसके अंदर कुछ भी ये लोग गेम खेल सकते हैं, तो they can ask a question on forex plus IFM, right? तो अपने को आईएफएम का नॉलेज होना बहुत जरूरी है, सो that कैसा भी क्वेश्चन आए we should be able to, uh, give it in the examinations. So IFM capital budgeting है, बट ध्यान रखने का कौन सा फॉरेन करेंसी में। अब कैपिटल बजटिंग का तो एक सिंपल सा फंडा है बॉस, अगर cash inflows are greater than cash outflows then हम उस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे। बट खाली कैश इनफ्लोज नहीं होता है, यहाँ पे बात हो रही होती है present value of cash inflows की, and at the same time present value of cash outflows की। सो, क्या यहाँ पे भी अपन लोग present, uh, value of cash inflows निकालेंगे? The answer is yes. So यहाँ पे सर डॉलर रेट होगा, तो डॉलर रेट तो हर साल चेंज होगा, करेक्ट? तो डॉलर रेट और उसके साथ डिस्काउंटिंग फैक्टर, कैसे ये कॉम्बिनेशन को अपन लोग यूज करेंगे, is what this chapter is all about. समझे क्या? समझो ना, मेरे को आज, अ, अमेरिका की कंपनी से एक लाख डॉलर आने वाला है, कल एक साल बाद दो लाख डॉलर, तीन साल बाद तीन लाख डॉलर, चार साल बाद चार लाख डॉलर। अब आज इंडिया और यूएसए का डॉलर का रेट है one dollar equal to rupees eighty five, but एक साल बाद जब मेरे को दो लाख डॉलर आने वाला है तब तो one dollar equal to eighty five नहीं होगा, तब क्या होगा? तो उसके लिए, हेलो, उसके लिए मेरे पास कुछ टेक्निक्स है जिससे मैं एक साल बाद डॉलर का रेट क्या होगा वो भी कैलकुलेट कर सकता हूँ, दो साल बाद डॉलर का रेट क्या होगा, करेक्ट, वो भी कैलकुलेट कर सकता हूँ, correct, using interest rate purchasing power parities. याद आया? सो, कुछ क्वेश्चंस में वो लोग मुझे इन्फ्लेशन रेट दे देंगे। अगर मेरे पास इन्फ्लेशन रेट है आने वाले एक साल का, दो साल का, तीन साल का फॉर, the foreign country जिसके साथ मैं डील कर रहा हूं, तो कैन आई से वो परचेजिंग पावर पैरिटी से मैं कैलकुलेट कर पाऊंगा। Forward rate is equal to spot rate into one plus, याद है, inflation rate of variable currency divide by inflation rate of one plus base currency. So वो चीज यहां पे यूज करनी है। दो साल बाद तीन लाख डॉलर मिलने वाला है, बट आज उसका रेट क्या होगा डॉलर का, मेरे को तो प्रेजेंट वैल्यू पे उसको लेकर आना है। और सपोज इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है एक साल का, दो साल का, तीन साल का, करेक्ट, तब आप इंटरेस्ट रेट पैरिटी भी यूज कर सकते हो। So that is how this chapter becomes important. मैंने बोला ना मिक्सचर है, कैपिटल बजटिंग, फॉरेक्स, ये सबका मिक्सचर बनके ये चैप्टर बना है INTERNATIONAL FINANCIAL MANAGEMENT। सो है छोटा बट है पावरफुल। वो कहावत सुनिए, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, बस वो यही है। नाउ अपने को ये चीज समझ में आ गई कि प्रेजेंट वैल्यू तो कैलकुलेट करना ही है, बट जैसा मैंने बोला कि डॉलर है, दो साल बाद तीन साल बाद क्या होगा, तो आगे अपने को उसका फॉरवर्ड रेट्स निकालना पड़ेगा by using purchasing power parity, by using interest rate power, uh, rate parity, so on and so forth. आगे सब पढ़ने वाले, खाली एक आइडिया दे रहा हूं आप लोगों को। प्लस अब उसको प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आना है, बराबर है। अब अगर मेरे को प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आना है तो अब तक मैं क्या करता था कैपिटल बजटिंग में कि मेरे को कोई भी चीज को प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आना है तो मेरे पास उसका डिस्काउंटिंग रेट होता था, वो डिस्काउंटिंग रेट में अप्लाई करके उसको प्रेजेंट वैल्यू पे ले आता था। यहां पे इतना इजी नहीं होगा क्योंकि यहां पे discounting rate because multinational company है, फॉरेन की कंपनीज इन्वॉल्व है, तो मेरे को फॉरेन का डिस्काउंटिंग रेट पता होना चाहिए, तो वो भी कैलकुलेट करना तुम्हारे को मैं बताऊंगा। कहने का मतलब डॉलर है उसको प्रेजेंट वैल्यू पे कैसे लेकर आना है, by calculating the forward rates. Dollar है उसको क्या रेट पे, उसको प्रेजेंट वैल्यू पे डिस्काउंटिंग फैक्टर से लेकर आना है, उसको बोलेंगे अपन लोग फॉरेन डिस्काउंट रेट्स। तो ये कॉम्बिनेशन से अपन प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। बाकी जो सिस्टम है वो तो वही है, बाकी तो मेरे को प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करना आता है, present value of cash inflow. क्या बोलो आप लोग ने मेरा अगर, अ, कैपिटल बजटिंग का लेक्चर देखा होगा तो हो गई पता, अदरवाइज ऑल्सो इंटरमीडिएट में भी अपन पढ़ चुके हैं। आओ करते हैं कैलकुलेट। क्या selling price minus variable cost contribution into number of units is equal to total contribution minus fixed cost is equal to earning before interest tax depreciation minus depreciation. Capital budgeting में डेप्रिसिएशन का तो अलग ही माहौल है। सो, मैं क्या कर दूंगा यहां पे माइनस डेप्रिसिएशन मुझे मिल जाएगा earning before interest and tax, less interest अगर हुआ तो, otherwise less tax is equal to no PAT, add back depreciation. यार देखो कैपिटल बजटिंग में मैं पढ़ा चुका हूं आप लोगों को डिटेल में एग्जांपल के साथ कि क्यों अपन लोग एड बैक करते हैं डेप्रिसिएशन। I am assuming कि यार आप लोगों को ये चीज अब पता ही होगी that why are we Adding back depreciation because it is a non cash expense. तो सर लेस क्यों किया? लेस इसके लिए किया क्योंकि मेरे को पहले टैक्स बेनिफिट लेना था। जैसे ही मेरे को टैक्स बेनिफिट मिल गया मैंने एड बैक कर दिया डेप्रिसिएशन को, सो that मुझे मिल जाएगा नेट कैश इनफ्लो। तो ये तो मतलब इंटरमीडिएट से पढ़ते आ रहे, प्लस अपन लोग ने एक चैप्टर किया है capital budgeting, advance capital budgeting, वहां पे भी अपने को ये कॉन्सेप्ट आया। So this basic we know, right? Okay, less अपन लोग क्या करते हैं, present value of cash outflow. अब ध्यान से समझना, इसके लिए ये टॉपिक के लिए कुछ स्पेसिफिक चीजें हैं। जब मैं present value of cash outflow find out कर रहा हूं तो यहां पे कई बार क्या होता है पता है क्या, मैं कोई नई कंपनी स्टार्ट करने वाला होता हूं। क्यों नई कंपनी स्टार्ट कर रहा हूं? बिकॉज फॉरेन कंट्री इन्वॉल्व है, फॉरेन करेंसी इन्वॉल्व है, राइट? तो यूजुअली तो अदरवाइज खाली कैपिटल बजटिंग है, तो इंडिया का अगर समझो ना कंट्री है, इंडिया में मेरा ऑलरेडी बिजनेस चालू है, अब एक नया प्रोजेक्ट आया है, वो प्रोजेक्ट में मेरे को इन्वेस्ट करना है, तो वो present value of cash outflow machinery खरीदने का या प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने का जो भी पैसा है वो मैं लगा देता हूँ, वो मेरा कैश आउटफ्लो हो जाता है एंड मेरा कैश इनफ्लो, ये जो तरीका है इसे मैं कैलकुलेट कर ही लेता हूँ। बट यहाँ पे एक कैच है, यहाँ पे INTERNATIONAL FINANCIAL MANAGEMENT में एक कैप है, कैच है। क्या है कि अगर कोई फॉरेन का प्रोजेक्ट हुआ तो कई बार मेरे को एक नया एंटिटी सेटअप करना पड़ता है, और वो नया एंटिटी सेटअप करने के लिए हो सकता है I will introduce equity share capital, debenture, loan, preference share capital, and that investment in the project has to be taken care of, और वो बन जाएगा मेरा present value of cash outflow. अब अगर मैं एंटिटी चालू कर रहा हूं तो आज का आज ही मैं equity share capital, debenture, loan, preference share capital जो भी है उससे पैसा जमा कर लूंगा, वो पैसे को मैं इन्वेस्ट कर दूंगा इनफ्लोज जनरेट करने में, इनफ्लोज आ जाएगा, वो मेरा present value of cash inflows हो जाएगा, दैट्स इट, एंड मेरा कहानी आगे बढ़ जाएगा। Got it guys? So peculiar to this that cash outflows calculate करने के लिए इन्वेस्टमेंट जो है आप लोगों का can be in the form of equity share capital, debentures, loans and preference share capital, so on and so forth. At the end of project, if any salvage value is received, it is considered as cash inflow. ये है नोट 1 एंड दूसरा है नोट 2, ट्रीटमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल। ये नोट 2 भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नोट 1 क्या है कि भाई अगर end of the, uh, project period हो सकता है कि मैंने जो मशीन खरीदा था वो पूरी तरह से डिप्रिशिएट हो गया है, अब मैं उसको मार्केट में बेच दूंगा। जैसे ही मार्केट में बेचूंगा मुझे मिल जाएगा कैश इनफ्लो, और अगर वो कैश इनफ्लो मिला तो गवर्नमेंट आ जाएगा और बोलेगा चल भाई तेरा इनकम है, इनकम के ऊपर टैक्स दे। सो नेट मेरे लिए क्या इनफ्लो हो जाएगा, साल्वेज इंटू 1 माइनस टी, और उसको प्रेजेंट वैल्यू पे तो लेकर आना ही है, वो तो बट ऑब्वियस सी बात है।
In the same way कई बार बिजनेस चालू करना है, मैंने आपको क्या बोला कि यहाँ पे मैं आउट ऑफ इंडिया जाके शायद बिजनेस चालू करूँ, तो अब अगर मैं नया बिजनेस चालू कर रहा हूँ तो मेरे को नए बिजनेस के लिए वर्किंग कैपिटल की भी जरूरत होगी। तो अगर मैं नया इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ capital at the start of the project, that will be considered as a cash outflow. Project खत्म होने के बाद अगर कोई भी वर्किंग कैपिटल बच रहा है देन इन दैट केस वो मेरे को वापस कर दिया जाएगा and that will be considered as cash inflow. Again this will be discounted at the present value. समझ रहे हो? तो इसको अपन लोग प्रेजेंट वैल्यू पे ले आएँगे and we will be done and dusted. So यहाँ पे मेरा जो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, आई होप वो अपने को क्लियर हो गया होगा as regards the capital budgeting, या जिसको अपन बोलते हैं INTERNATIONAL FINANCIAL MANAGEMENT। तो यार ये तो देखो अपने को अभी क्लियर हो गया है कि cash flow, I mean present value का एक स्टेटमेंट बनाना है अपने को, जहाँ पे अपन present value of cash inflow minus present value of cash outflow निकाल। Present value of cash inflow तो एज इट इज जो अपन लोग निकालते ही हैं वो अपने को पता ही है। Present value of cash outflow में ध्यान रखना है दैट, दैट या तो वो लोग डायरेक्टली दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, या फिर अगर अपने को एक नया एंटिटी सेटअप करना है तो कोई भी नया एंटिटी सेटअप करने के लिए उसके लिए लगता है equity share capital, debentures, preference share capital, loan. So ये सारा मेरा हो जाता है present value of cash outflow. ठीक है, इसमें मैंने आपको दो नोट्स बताए, एक कि सैल्वेज वैल्यू, क्योंकि एंड ऑफ द प्रोजेक्ट आप अगर कोई भी आपकी मशीन को बेचोगे देन इन दैट केस आपको जो पैसा मिलेगा उसको नेट ऑफ टैक्स करके प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आना है, नेट ऑफ टैक्स करके प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आना है। एंड दूसरा है वर्किंग कैपिटल। अब अगर मैं नया बिजनेस चालू कर रहा हूँ तो वर्किंग कैपिटल भी इंट्रोड्यूस करूँगा, तो वो working capital will be considered as a cash outflow in the question में दिया होगा। एंड ध्यान में रखना है आपको कि ईयर एंड पे, आई मीन प्रोजेक्ट एंड पे वही वर्किंग कैपिटल मेरा इनफ्लो होगा and that also has to be discounted and brought at the present value. So पहले जब इंट्रोड्यूस हुआ है वो तो कैश आउटफ्लो की तरह होगा, एंड जब एंड ऑफ द प्रोजेक्ट हो जाएगा तब मेरा जो अब रिकवरी होगा वो वर्किंग कैपिटल का, that will be considered as cash inflow. समझ में आ गया? ओके, सो अगर मेरे को इसको एक यहाँ पे देखना है तो capital budgeting is the process of identifying, evaluating capital projects. In, involves analyzing a project cash inflow and outflow to determine whether projected return meets a set benchmark. They are always based on net present value. So present value of cash inflow minus present value of cash outflow. Clear अपने को? डन। अब इन सब कैश इनफ्लोज को डिस्काउंट करना पड़ेगा। अब देखो दो बातें हो सकती है, अगर कोई फॉरेन कंपनी इंडिया में आ रही है तो, तो आप इंडिया के डिस्काउंटिंग रेट से करो डिस्काउंट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, अगर आपको डिस्काउंटिंग रेट डायरेक्टली दिया हो तो ठीक है, नहीं दिया हो तो हम लोग भी W weighted average cost of capital से कैलकुलेट कर ही सकते हैं। वेट ऑफ इक्विटी इनटू जितना भी मेरा कॉस्ट ऑफ इक्विटी है, weight of preference into cost of preference, weight of debt into, uh, cost of debt into one minus T, क्योंकि डेट में इंटरेस्ट होता है उसका टैक्स बेनिफिट मिलता है। सो, ये तो हुआ सिंपल मतलब इंटर वाला चीज। बट आपको लगता है एग्जाम में ये आएगा? नहीं, एग्जाम में आएगा कि बॉस अपने को जाना है foreign country and foreign country के हिसाब से उस प्रोजेक्ट को डिस्काउंट करना है, and that is where we will use the concept of IFM. देखो इधर रीड करो, at times if risk free rate of foreign currency is given and we need to calculate NPV of the project using foreign currency approach, तो फिर अपने को एक risk adjusted discount rate calculate करना पड़ेगा वहां का। अब मैं आपको एक लॉजिक समझा रहा हूं, वो लॉजिक से आपको बहुत इजीली समझ जाएगा कि कैसे वो कैलकुलेट करना है। और फिर आईसीएआई का ही क्वेश्चन वन है मॉड्यूल का, उसका एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ले लिया है, उसको सॉल्व भी कर दिया है, जिससे ये चीजें आपके दिमाग में एकदम सेट हो जाएगी। ध्यान से सुनिएगा। अब बात कुछ ऐसी है कि से अभी अगर इंडिया है, ठीक है, इंडिया में एक है रिस्क फ्री रिटर्न, वो तो अपने को पता ही है। से फॉर एग्जांपल जो एफडी का रेट चल रहा है सेवन परसेंट, तो ऑब्वियसली प्रोजेक्ट अगर कोई है तो क्या मैं उसको रिस्क फ्री रिटर्न से डिस्काउंट करूंगा क्या? The answer is no sir. उसके ऊपर अपन लोग कुछ ना कुछ तो प्रीमियम भी चार्ज करेंगे because we want a higher return. Obviously risk free return किसको भी नहीं चाहिए अपने प्रोजेक्ट से। अगर रिस्क फ्री रिटर्न ही चाहिए होता तो एफडी में ना डाल देता पैसा। तो रिस्क फ्री रिटर्न तो चाहिए ही, बट साथ में अपने को और भी कुछ चीज चाहिए। इधर लिख लेना, इधर रिस्क फ्री लिख लेना बेटा, ठीक है ना। तो एक तो मेरे को रिस्क फ्री रिटर्न तो चाहिए ही चाहिए, तो से सेवन परसेंट मेरा रिस्क फ्री रिटर्न है। साथ में कैन I से मेरे को कुछ ना कुछ तो प्रोजेक्ट के ऊपर एक्स्ट्रा अर्न करना पड़ेगा, which is nothing but the risk premium. अपन लोग ने पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में भी सीखा हुआ है कि भाई कैसे कोई भी इन्वेस्टर होता है तो वो कोई कंपनी में इन्वेस्ट करता है तो उसको रिस्क फ्री रिटर्न तो चाहिए, साथ में एडिशनली कुछ मार्केट से, मार्केट में इन्वेस्ट करना है तो मार्केट के लिंक्ड रिटर्न भी चाहिए। तो वैसे ही यहां पे भी अपने को भी वो एक्स्ट्रा कुछ रिटर्न चाहिए होगा। That basically is called as the risk premium. से मेरे को फोर परसेंट एक्स्ट्रा यहां पे चाहिए एज अ रिस्क प्रीमियम। मेरे को यहां पे से फोर परसेंट चाहिए एज अ रिस्क प्रीमियम, या इसको मैं ले लेता हूं, चलो eight percent risk free and four percent मेरे को चाहिए एक्स्ट्रा। सो इन शॉर्ट मेरे को मेरे करंट प्रोजेक्ट से अगर इंडिया में ही प्रोजेक्ट हो तो इंडिया के प्रोजेक्ट से मुझे कितना रिटर्न चाहिए? कैन आई से मेरे को 12% चाहिए रहेगा रिटर्न, बराबर है, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं है। बट मैथमेटिकल अक्यूरेसी के लिए, मैथमेटिकल अक्यूरेसी के लिए देखो ये तो हुआ 12% नॉर्मली, कोई प्रॉब्लम नहीं, but for mathematical accuracy we will write this as मेरे को रिटर्न कितना मिल रहा है रिस्क फ्री। अगर मैं 100 रुपीस डालता हूं तो मुझे 8% मतलब 108 मिलेगा, मतलब मेरे को 1.08 का रिटर्न मिल रहा है। रिस्क प्रीमियम कितना मिल रहा है, मेरे कितना एक्सपेक्टेड है, अगर मैं 100 रुपया डालता हूं तो 4 रुपीज वो, तो 1.04। सो यहां पे instead of writing directly 12%, what I will do is 1.08 into 1.04, ये आ जाता है माइनस वन अगर मैं करता हूं तो आता है 12.32%। तो इसमें क्या हो रहा है, मेरे को कंपाउंडिंग बेनिफिट मिल रहा है। And instead of writing 12 I will write here 12.32%, ठीक है, 12.32%। अगर मेरे को इधर एग्जैक्ट ही लिखना है, so I just show this to you. So it will be 1.08 into 1.04 and this will be 1.1232, 1.1232. Are you understanding guys? Got it? So 1.1232 is there, then 1.08 is there, 1.04 is there. अब इसमें माइनस वन करोगे तो आपको मिल जाएगा 12.32%। सो आम आदमी के लिए उसको 12% चाहिए, but we are chartered, we know compounding effect आता है कोई भी रिटर्न के पीछे, ठीक है। So that is where we will say भाई अपने को 12.32 टू बी प्रिसाइज चाहिए। अब डिफरेंस खाली 0.32 का है, बट अगर बड़ा अमाउंट हो तो ये 0.32 का परसेंट भी मैटर करता है। अब ध्यान से समझना, अगर इंडिया में मेरे को कोई प्रोजेक्ट डालना है तो 8% का रिस्क फ्री रिटर्न है, उसके ऊपर 4% मेरे को रिस्क प्रीमियम चाहिए उस प्रोजेक्ट के ऊपर, सो टोटल मेरे को अप्रोक्सीमेटली 12% चाहिए। But this is normal calculation. मुझे अगर एग्जैक्ट कंपाउंडिंग इफेक्ट के साथ वाला एग्जैक्ट मैथमेटिकल क्लैरिटी के साथ कैलकुलेशन चाहिए तो I will say 1.08 into 1.04 which is 1.1232, minus one कर दूंगा तो मुझे मिल जाएगा 12.32% का return and that will become my discounting rate. भाई जो मेरा रिक्वायर्ड रिटर्न है वही मेरा इधर डिस्काउंटिंग रेट बन जाता है, राइट। सो ये तो हो गया मेरा होम करेंसी का। होम करेंसी में अगर मुझे कैलकुलेशन करना है देन इन दैट केस काम खत्म हो गया and I am done. But what if it is a foreign currency, मतलब फॉरेन कंट्री में अगर मैं जा रहा हूं तो मुझे कितना रिटर्न अर्न करना पड़ेगा? तो मैं क्या करूंगा पता है क्या, मैं बोलूंगा कि देखो जब मैं इंडिया में था तो इंडिया में हमारे को 1.04 के हिसाब से प्रीमियम अर्न करना पड़ता था over our risk free return. तो अब अपन फॉरेन करेंसी वाले को पूछेंगे, फॉरेन करेंसी, फॉरेन कंट्री, तुम लोग का रिस्क फ्री रिटर्न कितना है? तो वो अपने को बोलेगा कि भाई मेरा रिस्क फ्री रिटर्न है फाइव परसेंट, तो उसके ऊपर हमारे को कुछ रिस्क प्रीमियम ऐड करना है जो हमारा एक एक्सपेक्टेशन होता है, and that risk premium add करके मुझे पता चल जाएगा कि बॉस फॉरेन करेंसी से मुझे रिक्वायर्ड रिटर्न कितना है। आओ कैलकुलेशन दिखाता हूँ। सो हम उसको बोलेंगे भाई तुम लोग का रिस्क फ्री रिटर्न कितना है, ए फॉरेन करेंसी वाले तुम लोग का रिस्क फ्री रिटर्न कितना है, तो वो बोलता है अरे हमारा तो फॉरेन वालों का हमारा रिस्क फ्री रिटर्न है पांच परसेंट, फॉरेन का रिस्क फ्री रिटर्न है पांच परसेंट। मैं बोला ओके पांच परसेंट है तेरा, यस। अच्छा अब सुन, हम लोग ते, तेरे यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं फॉरेन में आके, बट कुछ भी हो जाए जो भी रिस्क फ्री रिटर्न है ना उसके ऊपर हमारा रिस्क प्रीमियम होता है एक्स्ट्रा फोर परसेंट जो हम लोग का इंडिया में है। उसने बोला ठीक है तू यहाँ पे भी ले लो इतना। तो इन शॉर्ट मेरे को फॉरेन कंट्री से कितना रिटर्न एक्सपेक्टेशन हो जाएगा, तो can I say it will be one point zero five into one point zero four. Foreign country का रिस्क फ्री इनटू इंडिया के कंट्री का risk premium Gill will give me 1.05 into 1.04 and this is 1.092 minus 1 करता हूं तो अप्रोक्सीमेटली 9.2%. हेलो 9.2% मेरे को रिटर्न यहां पे लाके देना पड़ेगा। 9.2 का रिटर्न मेरे को यहां पे लाके देना पड़ेगा इन फॉरेन करेंसी। तो अब मैं क्या रेट पे डिस्काउंट करूंगा? करेक्ट, 9.2% के ऊपर इन फॉरेन कंट्री फॉरेन करेंसी। अब उसके लिए देखो मैंने एक एग्जांपल लिया और ये एग्जांपल मैं आपको बता दूं आईसीएआई का क्वेश्चन वन का एग्जांपल है। इसमें इन्होंने मुझे होम कंट्री का मतलब इंडिया का ट्वेल्व परसेंट का रेट दिया है और फोर्टीन परसेंट का रेट दिया है। अभी ध्यान से सुनना, ट्वेल्व परसेंट का रेट दिया और फोर्टीन परसेंट का रेट दिया है। ये रिस्क फ्री रिटर्न है और एक रिक्वायर्ड रिटर्न है। आपको मुझे बताना है कि मेरा इसमें कितना रिस्क प्रीमियम है। अब कोई आम आदमी देखेगा तो क्या बोलेगा, सर टू परसेंट का एक्स्ट्रा आपको रिटर्न मिला है, बट वी आर चार्टर्ड, अपन लोग आम आदमी नहीं है, तो अपन बोलेंगे sir one point one four, very good, is equal to one point one two, very good, multiply by one plus risk premium, sir one plus risk premium, मैं बोला बराबर। इससे अपने को पता चल जाएगा कि अपना इंडिया का रिस्क प्रीमियम कितना है। हेलो, अपने इंडिया का रिस्क प्रीमियम कितना है। मैं बोला बराबर, करो कैलकुलेट करके दिखाओ। तो सर 1.14 डिवाइड बाय 1.12 किया, वेरी गुड, 1.14 डिवाइड बाय 1.14 डिवाइड बाय 1.12 किया, 0.14 डिवाइड बाय 1.12 किया तो कितना आ जाता है 1.01785, तो उसको राउंड ऑफ कर दिया 1.0179, 1.0179। अभी क्लियर एवरीबॉडी, समझ में आई आप लोगों को बातें? सो 1.0179 का अपने को रिटर्न, रिस्क अपन ले रहे हैं, इसको मैं माइनस वन करता हूं 200, तो अप्रोक्सीमेटली 1.79% का अपन रिस्क प्रीमियम दे रहे हैं। अब आओ अमेरिका, अमेरिका बोलता है भाई हमारा तो रिस्क फ्री रिटर्न है 1.08, आई मीन 8%, तो हम उसको बोलेंगे नहीं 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 ये नहीं चलेगा, 1.08 के साथ तेरे को 1.0179 का रिस्क प्रीमियम भी लेकर आना पड़ेगा। तो 1.08 into 1.0179 and this works out to 1.099332। इसको माइनस वन करता हूं तो मुझे मिल जाता है मेरा discounting factor to be used when it is a outside currency and that is 9.99332%। देख लो क्या आप लोग का भी आया है। प्लीज गाइस बुक और पेन लिए बिना अगर रिवीजन लेक्चर सुन रहे हो ना, देन इन दैट केस मैं आपको बता रहा हूं it is all a waste. आप आपका और मेरा दोनों का टाइम वेस्ट कर रहे हो। बंद कर दो वीडियो को, बंद कर दो, जाओ आप लोग। ये क्या बात हुई यार। Please ensure that a book pen is there with you, Magic book is there with you. लिख लिख के प्रॉपरली सब करते जाओ, तब जाके होगा। काम कर रहे हैं तो सिस्टमेटिकली हो, वरना मत करो। सीरियसली बोल रहा हूं मैं, हाँ, बता रहा हूं, ठीक है। चलो सो, अ, क्या बोला मैं, हाँ, क्या बोला मैं? सो 1.08 उसको लग रहा था, हमने बोला नहीं नहीं हमारा रिस्क प्रीमियम भी ऐड करो which is 1.0179 and that works out to 1.099332। ये देखो आप लोग देख रहे हो, इसमें से 1 माइनस कर दिया अपन लोग ने तो अपने को मिल गया nine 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 point nine three three two percent and that becomes my discounting factor, that becomes my discounting factor. समझ गए? So the project will now be discounted at 9.99332% foreign discounting rate, foreign risk adjusted discounting rate, क्योंकि उसका रिस्क फ्री था 8%, हमने उसमें रिस्क प्रीमियम ऐड किया 1.0179 का, जितना हम इंडियन भारतीयों को चाहिए हम लोग ने वो ऐड किया, हमारे को मिल गया रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट, किसका? फॉरेन करेंसी का। इस पे हम डिस्काउंट करेंगे एंड हो गया, अपने को अपने प्रोजेक्ट का एग्जैक्ट प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेशन मिल जाएगा। समझे? So step by step I hope we are getting things clear. चलो भाई, तो अब ये बेस के साथ अपन आगे बढ़ेंगे एंड, uh, और कुछ चीजें सीखने की कोशिश करेंगे। And that in the next thing brings me to IRR, internal rate of return. तो सुनो अभी देखो, uh, मैंने तुम लोगों को यह बता दिया है कि भाई अगर प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आना है और फॉरेन करेंसी में चीजें हैं तो हम कैसे इंडिया का रिस्क प्रीमियम उस फॉरेन करेंसी में अप्लाई करेंगे और फॉरेन करेंसी का risk premium plus foreign currency का रिस्क फ्री रेट से अपने को पता चल जाएगा डिस्काउंटिंग रेट, डिस्काउंटिंग रेट करके उसको प्रेजेंट वैल्यू पे ले आएँगे। तो ये एक तरीका हो गया। अभी आगे और कुछ तरीके आएँगे, डिस्काउंटिंग फैक्टर फाइंड आउट करने के और कुछ तरीके आएँगे, और फिर परचेजिंग पावर पैरिटी से कैसे अपन लोग फॉरवर्ड फाइंड करके उसको आज की तारीख में अपन लोग अमाउंट फ्रीज कर सकते हैं अपने करेंसी में, and that is where we will complete the session. But बीच में कुछ कॉन्सेप्ट्स है जो इनकॉर्पोरेटेड है, तो चलो आओ उसको भी समझ लेते हैं। एंड एंड में मैं पूरा का पूरा इसको एक, अ, बोलते हैं ना समावेश कर लूँगा, पूरा का पूरा एक, अ, ओवरव्यू दे दूँगा आप लोगों को, so that it will be set in your head. आइए कंटिन्यू करते हैं। तो अब मेरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है बेटा इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, जिसको अपन बोलते हैं आईआरआर, जो आप बचपन से सीखते आ रहे हो। तो इसमें ऐसा नहीं है कि मुझे बहुत कुछ बताना है, बट फिर भी आइडिया दे देता हूँ बेटा आपको कि आईआरआर का मतलब होता है where a rate of return, where present value of cash inflow is equal to present value of cash outflow. मतलब ये एक ऐसा रिटर्न है जो मेरे को ब्रेक इवन देता है मेरे प्रोजेक्ट में। तो मुझे बताया कि भाई चलो इतना तो मेरे को मिनिमम रिटर्न चाहिए ही चाहिए, बस यही काम है आईआरआर का। समझ में आ गया आपको? डन, ठीक है ना। कई बार आप लोग को, आप लोग ने सुना होगा शार्क टैंक में वो लोग पूछते हैं आपकी कंपनी का आईआरआर कितना है, मतलब इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न कितना आपको लाना ही लाना है, सच that कि आपके जो कॉस्ट्स है वो मैच हो जाए। So present value of cash inflow is equal to present value of cash outflow, जो रेट पे, जो डिस्काउंटिंग रेट पे इक्वल होता है is called as my internal rate of return. आओ let's see. So IRR is the discount rate that makes PV of a project's estimated cash flows equal to PV of project's estimated cash outflows. IRR basically is the discount rate that makes the following relationships. क्या? Present value of cash inflows is equal to present value of cash outflows. Also the discount rate where NPV of a project is equal to 0, क्योंकि present value of cash inflow equal to present value of cash outflow हो गया। Present value of cash outflow को इधर लेकर आओ, PV of CO minus PV of CI is equal to 0. फिर अब इसके लिए एक फॉर्मूला है, बट अपन एज यूजुअल कोई भी चीज को फॉर्मूला को डायरेक्टली तो करते नहीं है, लॉजिकली या एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए बेटा लिया है एक एग्जांपल जिससे we will be able to calculate the internal rate of return. And here is the example. देखो सबसे पहले आप लोगों को दिख रहा होगा कैश आउटफ्लो कितना है, ईयर जीरो का कैश आउटफ्लो माइनस वन थाउजेंड।
One thousand, ten thousand, one thousand बहुत छोटा सा फिगर है, हाँ इट इज टेन थाउजेंड। अब कैश इनफ्लो है ईयर वन का सेवन थाउजेंड, ईयर टू का फाइव थाउजेंड। आईआरआर मेरे को कैलकुलेट करना है, मतलब एक ऐसा डिस्काउंटिंग फैक्टर जहां पे present value of cash inflows is equal to present value of cash outflows. मतलब मेरे को सेवन थाउजेंड के ऊपर फाइव थाउजेंड के ऊपर क्या रिटर्न चाहिए कि मेरा इवेंचुअली प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आऊं मैं उसको, तो टेन थाउजेंड जितना मेरा खर्चा मैनेज हो जाए। समझना ध्यान से, हाँ? देखो सपोज कोई बिजनेस है, ठीक है, मैं कोई बिजनेस कर रहा हूं, तो अब अगर मैं कोई बिजनेस कर रहा हूं तो आज उस बिजनेस में मुझे से ये मशीनरी डालनी है। अब ये मशीनरी का कॉस्ट है आज की तारीख में दस हजार। ओके सर, ये मशीनरी दस हजार की है, डन। मेरे को अब इस मशीनरी से जो प्रोडक्शन होगा वो मैं मार्केट में बेचूंगा। ईयर वन में मैं बेच के मुझे सेवन थाउजेंड मिलेगा, ईयर टू में बेच के मुझे फाइव थाउजेंड मिलेगा। तो टोटल कोई आम आदमी होगा तो उसको लगेगा अरे वाह सर टेन थाउजेंड इन्वेस्ट किया और ट्वेल्व थाउजेंड मिल गया। बट वेट, ये ट्वेल्व थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड है क्या प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में? नहीं। तो इसको प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में लेकर आना है सच दैट इट इक्वेट्स टेन थाउजेंड, जिससे मुझे पता चलेगा कि यार मुझे एटलीस्ट इतना एक एक्स परसेंटेज का रिटर्न चाहिए ही चाहिए। मुझे पता नहीं है क्या होगा वो रिटर्न, तो मैं लेता हूं something called as trial and error. So we will going to use, we are going to use trial and error method. वैसे आईआरआर कोई बहुत ज्यादा आपके, अ, सिलेबस का पार्ट नहीं है, यूज होने नहीं वाला है, but it's good to have a knowledge of these things. So present value of cash outflow है दस हजार। डिस्काउंटिंग फैक्टर मैंने कर दिया से टेन परसेंट का। अगर मैं टेन परसेंट का डिस्काउंटिंग फैक्टर करता हूं तो point nine oh nine and point eight two six basic है, अपने को पता ही होगा। So present value of cash inflow at ten percent discounting rate आ जाता है टेन थाउजेंड फोर नाइनटी थ्री, बट ये नहीं चलेगा, बराबर है, मेरे को टेन थाउजेंड ही चाहिए। तो कभी भी इनवर्स रिलेशनशिप होता है डिस्काउंटिंग फैक्टर का और अमाउंट का। तो अगर टेन थाउजेंड फोर नाइनटी थ्री है इधर एंड मेरे को चाहिए टेन थाउजेंड इधर, तो कहना इसे मेरे को नीचे जाना है अमाउंट के टर्म्स में, तो it is always a inverse relationship. तो अगर मेरे को अमाउंट के टर्म्स में नीचे जाना है तो मेरे को डिस्काउंटिंग फैक्टर बढ़ाना पड़ेगा। मेरा एक लेक्चर है टाइम वैल्यू ऑफ मनी का, मैं चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दूंगा, वो लेक्चर देख लेना, उससे आपको समझ जाएगा। एक होता है कंपाउंडिंग फैक्टर, एक होता है डिस्काउंटिंग फैक्टर। कैसे प्रैक्टिकली डिस्काउंटिंग फैक्टर वर्क करता है वो आप लोग को ना बेस से समझेगा। अब ऑब्वियसली मैं रिवीजन लेक्चर ले रहा हूँ यहाँ पे, तो I can not get into detail there, but I have made a video on time value of money, it's a classic video, you should watch. तो यहाँ पे मेरे को अमाउंट कम करना है, अगर मेरे को अमाउंट कम करना है तो मेरे को डिस्काउंटिंग फैक्टर बढ़ाना पड़ेगा, बराबर है। तो मुझे बेसिकली एक हायर रिटर्न चाहिए कि मेरा ये टेन थाउजेंड वाला मैच हो जाए। सो मैंने अभी लाया discounting factor at the rate 15%। तो डिस्काउंटिंग फैक्टर जब मैं 15% पे कर रहा हूं तो भी मेरा आ रहा है 9870। अब यार मेरे को पहले चाहिए था 10,000 तो 10,500 तक हो गया, अब चाहिए 10,000 तो 9,870 हो गया। यार बीच का क्या, 10,000 चाहिए मेरे को तो। तो ऐसे सिचुएशन में we are now going to use the concept of interpolation to find the internal rate of return. We are now going to use the concept of interpolation. अब समझने की कोशिश करना, मैं पहले लॉजिकली बताऊंगा और फिर इवेंचुअली आप लोगों की ये फॉर्मूला से कनेक्ट भी करवाऊंगा, बट पहले लॉजिकली। जब मैंने डिस्काउंटिंग फैक्टर 10% लिया, जब मैंने डिस्काउंटिंग फैक्टर 10% लिया तब मेरा अमाउंट आया 10,493, तब मेरा अमाउंट आया 10,493। और मैंने जब डिस्काउंटिंग फैक्टर लिया 15% तब मेरा अमाउंट आया 9,870 कुछ करके 9,870, तो मेरा अमाउंट आया 9,870। यार मुझे चाहिए 10,000। अब ध्यान से समझना कहना, इससे ये 5% के रेंज में कितना डिफरेंस आ गया, 5% के रेंज में कितना है, तो 10,493 माइनस 9870 माइनस 9870 मतलब कहना इससे 623। तो अगर 5% के रेंज में, हेलो ध्यान से सुनना, अगर 5% के रेंज में 623 का डिफरेंस आ रहा है तो मुझे यहां पे क्या चाहिए देखना, देखो 10% पे 10,493 तो है ही, मुझे 493 कम चाहिए, मुझे 10,000 ही चाहिए। तो अगर मेरे को यहां पे ये कम करना है तो कहना इससे मुझे मेरा जो डिस्काउंटिंग फैक्टर है वो बढ़ाना पड़ेगा, मुझे मेरा डिस्काउंटिंग फैक्टर बढ़ाना पड़ेगा। कितने से बढ़ाऊं, तो मैं बोलता हूं कि भाई देखो जब मैंने 5% से बढ़ाया तो 623 कम हुआ, तो अगर आपको 493 कम करना है, करेक्ट, आप करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये 493 इंटू 5 डिवाइड बाय 623 कर देंगे, we will get 3.96%, we will get 3.96% and ये हो जाएगा 13.96%, ये हो जाएगा 13.96%। समझ में आई बात? बस ये नीचे यही कैलकुलेशन किया है 13.96% लाने के लिए। ये देखो 10% पे 10,493, 15% पे 9870, 5% का रेंज है 623 का, पर मेरे को 5% नहीं चाहिए, मेरे को तो 493 चाहिए। तो 493 देखा तुम लोगों ने इफेक्टिवली क्या, 493 इंटू 5 divide by 623, 493 into 5 divide by 623, and basically we got 3.96%। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ आईआरआर। देखो आप लोगों को कहीं पे भी यूज आ सकता है ये इन, इन फाइनेंस, तो मैं, मैंने बता दिया है, ठीक है। सो आईआरआर को कैलकुलेट करने का यहाँ पे भी फॉर्मूला मैंने डाला ही है, लोअर रेट प्लस, तो देखो एक तो था 15% और एक था 10%, अपना दोनों में से लोअर रेट कौन सा है, बोलो बोलो चल चल, 10% इधर ले लिया 10% plus lower rate NPV upon, अब ये देखो ये लोग ने फॉर्मूला में तो एकदम मतलब हाई लेवल की बातें करते हैं ना, 10,493 minus 9870 is equal to 623, that is for 5%। ये देखो change in NPV required upon total change of NPV from higher rate to lower rate. So ये change in NPV required 493, total change from higher rate to lower rate 623 into higher rate minus lower rate 5%. <laughs> हाँ सोचो ये इतना सिंपल है, बट अपने को क्या लग रहा था, ओ हो हो, ठीक है ना, तो वैसा है। तो यहाँ पे है सिंपल ही, लॉजिकली करना है, कोई फॉर्मूला यूज भी नहीं करना है आईआरआर के लिए, बट जस्ट मैंने यहाँ पे फॉर्मूला भी दे दिया है और उसको अप्लाई करके भी बता दिया है। चलते हैं आगे, चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर, which is called as MIRR। ये भी एक नई चिड़िया का नाम है जिसका, जिसको बोला है MIRR, modified internal rate of return. हाँ, तो ये कुछ नया है। IRR where present value of cash inflow is equal to present value of cash outflow. वैसे ही एमआईआरआर क्या है, it is a rate where terminal value is equal to initial investment. अब आप बोलेंगे टर्मिनल वैल्यू क्या है, तो उसके लिए मैंने लिया एक छोटा सा एग्जांपल। टर्मिनल वैल्यू बोलता है कि अगर मेरा जो पैसा है उसको मैं रीइन्वेस्ट करता हूं, उसको मैं रीइन्वेस्ट करता हूं, then in that case total मेरा टर्मिनल वैल्यू बढ़ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे को कैश फ्लो आया 10,000 का, अ, 10 रुपीज का, तो अगर ये 10 रुपीज को मैं रीइन्वेस्ट करता हूं at whatever is the discounting rate given, तो ये मेरे को 11.881 मिल जाएगा at the end of the total year. Otherwise क्या हो रहा है पता है क्या, आईआरआर में ये जो मेरे पास 7000 आया, ये जो मेरे पास इधर 7000 आया, समझना तुम लोग बस, ये इधर जो मेरे पास 7000 आया वो मेरे पास आ गया, उसको मैंने रीइन्वेस्ट किया क्या कहीं पे कभी भी नहीं, समझ रहे हो। ये मेरे पास जो 5000 सेकेंड ईयर पे आया वो आ गया, मेरे पास ही आ गया, रह गया मेरे पास ही। बट, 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 बट यहाँ पे वो लोग बोल रहे हैं कि आपके पास जो भी कैश इनफ्लो आता है आप उसको रीइन्वेस्ट कर दो। आपके पास 15 आया नेक्स्ट ईयर, आप उसको रीइन्वेस्ट कर दो, बट अभी एक ही साल बचा है। पहले आपके पास ईयर 1 के एंड पे 2 साल बचे थे, ईयर 2, ईयर 3, ईयर 2 के एंड पे आया तो एक ही साल बचा है, ईयर 3, और ईयर 3 के पास तो कुछ भी नहीं है, वो तो ज्यों का त्यों ही आ जाएगा। ये टोटल मिला के जो आता है that is called as terminal cash flow 48.231।
तो मेरा जो कैश इनफ्लो है उसको मैं री इन्वेस्ट कर रहा हूं, मेरा जो कैश इनफ्लो है उसको मैं री इन्वेस्ट कर रहा हूं, तो मेरा टोटल जो वैल्यू आ गया उसको बोलते हैं terminal value. And the value, terminal value equal to initial investment. तो ये present value of cash inflow और इनिशियल इन्वेस्टमेंट तो सेम ही है, खाली फर्क क्या है एमआईआरआर में, ये जो present value of cash inflow है ना उसको री इन्वेस्ट किया, उसको री इन्वेस्ट कर दिया, बस ये एक छोटा सा फर्क है। और इसको जब आप सॉल्व करोगे ना तो आप लोग के पास ये फॉर्मूला बन जाएगा एमआईआर कैलकुलेट करने का, terminal cash flow upon initial outlay minus one, और उसका रूट एंड रूट में है T, which is the total duration, which in this case is 3 years. Simple, समझ रहे हो? सो एमआईआरआर क्या है समझ में आ गया। Rate at which present value is equal of inflow is equal to present value of cash outflow, just that present value of cash inflow is also reinvested for the duration of the asset, duration of the asset. And वो करते करते मेरा आ गया है टर्मिनल वैल्यू, वो करते करते मेरा आ गया है टर्मिनल वैल्यू। समझ में आ गया सर, एकदम मस्त में समझ में आ गया। So R is equal to root of cash outflow upon, sorry, cash inflow upon initial outlay, उसका root minus one raise to D. अब सर इसको कैसे डिराइव किया है, तो भाई उसके लिए तो प्लीज यार रेगुलर लेक्चर में बता पाऊंगा, वो मैं समरी में वो बताने लग गया तो तुम ही बोलोगे सर ये वीडियो समरी वीडियो है या क्या डिटेल वीडियो है। तो इसके लिए चाहिए I can definitely make a video. मेरे रेगुलर बैच में तो मैं वैसे ही करवाता हूँ यूजुअली, हम लोग ने उसको स्टेप बाय स्टेप करते करते डिराइव करते करते गए। But anyways I think for now all you need is this, क्योंकि एग्जाम में मेरा ही कोई स्टूडेंट होगा जिसको मैंने डिराइव भी कराया उसको भी आइडिया नहीं लगने वाला है कि क्या डेरिवेशन था। एंड ऑफ द डे ऐसे कुछ फॉर्मूलाज है जैसे ब्लैक शोल्स है, ये है, वो, वो डायरेक्टली इसको यूज ही करने वाला है। सो यहाँ पे M I R R is equal to root of terminal value. हाँ, टर्मिनल वैल्यू क्या है वो आपको पता होना चाहिए, वो मैंने एग्जांपल के थ्रू बता दिया। अपॉन इनिशियल कैश आउटफ्लो ये आपको पता ही है, उसका root, uh, root of T, T through T मतलब टाइम, जैसे यहाँ पे 3 इयर्स है तो टी द होल माइनस वन आपको मिल जाएगा M I R R, rate at which present value is equal to, uh, present value of cash inflow is equal to present value of cash, uh, inflow, but that inflow is also reinvested, resulting in something called as a terminal value, giving me the formula root of terminal value upon initial cash outflow, root of teeth, teeth root T time, the whole जो भी आंसर है minus one is equal to M I R R. बार बार इसीलिए बोल रहा हूं ताकि आपके दिमाग में सेट हो जाए। हो गया ना? Good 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 good, got it. So ये था अपना ये था अपना बीच में मैंने एक कॉन्सेप्ट घुसा दिए दो, I R R, M I R R, क्योंकि एक क्वेश्चन है जहां पे उन्होंने ये कैलकुलेट करने को बोला है। अब आपको तकलीफ होगी क्योंकि अब आपके पास फॉर्मूला तो पता ही है, आपको पता है टर्मिनल वैल्यू, कैश फ्लो कैसे फाइंड आउट करना है, तो क्वेश्चन में दिया होगा कैश फ्लोज क्या है, बस उसको डिस्काउंट करते जाना है जितना टाइम उसका बाकी है, and you will get terminal cash flows, you will get terminal cash flows. समझ में आ गया बेटा एवरीबॉडी? हम आते हैं अपन अगले कॉन्सेप्ट के ऊपर जिसका नाम है इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग। तो कैपिटल बजटिंग में इन्फ्लेशन का क्या स्कोप है? तो यार सर कैपिटल बजटिंग का इंपैक्ट क्यों ले रहे हैं? बिकॉज आईएफएम भी तो एक कैपिटल बजटिंग ही है, बस फॉरेक्स वाला कैपिटल बजटिंग है। तो आओ मैं आप लोग के साथ एक एग्जांपल शेयर करता हूं। ना से फॉर एग्जांपल आपने, आपको है ना ये ये क्या है, ये कैलकुलेटर खरीदना है और आज नहीं खरीदना है आपको, अगले साल खरीदना है, ठीक है ना। ये, ये ऐसा एक मोबाइल फोन है, ये आपको खरीदना है। आपने क्या किया पता है क्या, आपने इन्वेस्ट किया, आपने इन्वेस्ट किया वन लाख रुपीज आपने इन्वेस्ट किया और आपको लगा कि इसका जो इंटरेस्ट आएगा ना, हेलो, इसका जो इंटरेस्ट आएगा ना, उस इंटरेस्ट से आप मोबाइल खरीद लेंगे। तो इंटरेस्ट कितना है इसका, टेन परसेंट पर एनम। तो एक साल खत्म हो गया, इंटरेस्ट आया दस हजार। जब आपने इन्वेस्ट किया था, सो ईयर जीरो लिखता हूं मैं, which is today. Today interest is at the rate ten percent per annum. Today interest is ten percent per annum. आज जब मैंने इसको इन्वेस्ट किया है टुडे, तो इस कैलकुलेटर का प्राइस है टेन थाउजेंड, ठीक है। मैंने बोला कि ठीक है चलो वन लाख इन्वेस्ट करता हूं टेन परसेंट के हिसाब से, एक साल बाद टेन थाउजेंड आ जाएगा, इससे मैं ये कैलकुलेटर खरीद लूंगा, हो गया अपना काम। बट जब मैं नेक्स्ट ईयर लेने को गया तो कैलकुलेटर हो गया था इलेवन थाउजेंड का। ओ ओ सो होता क्या है पता है क्या, आप जो इंटरेस्ट अर्न कर रहे हो ना, उस इंटरेस्ट के ऊपर इन्फ्लेशन का, क्योंकि ये टेन थाउजेंड का इलेवन थाउजेंड क्यों हो गया मेरा ये calculator, because there is a inflation effect on to that. और ये इंटरेस्ट और उसके ऊपर का जो इन्फ्लेशन का इंपैक्ट है, that combination is called as nominal and real interest. अब आपको और एक एग्जांपल देता हूं। अब मेरा एक लाख रुपए का मैंने इन्वेस्टमेंट किया हुआ ही है, वो तो देखा तुम लोग ने, मुझे यहां पे इंटरेस्ट मिल रहा है एट द रेट टेन परसेंट, ठीक है। तो मेरे को लगा कि भाई मैंने टेन थाउजेंड रुपीज कमा लिया। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, मेरे को यहां पे पता चला कि वही साल में, ये एक साल में आपको दस हजार रुपया मिला ना, वही, वही टेन परसेंट मिला ना आपको, वही साल में हमारे कंट्री का इन्फ्लेशन था थ्री परसेंट। अब आप मेरे को बताओ आपको रियल रिटर्न कितना मिला है?
बताओ आप मेरे को, आप ही बताओ मेरे को रियल रिटर्न कितना मिल रहा है। मुझे लग रहा था, कैसे यहाँ पे लग रहा था ये मेरा जो इंटरेस्ट आएगा ना उससे मैं कैलकुलेटर खरीद लूंगा, बट नहीं, वो हुआ नहीं, क्योंकि ये जो इंटरेस्ट है ये मेरा रियल इंटरेस्ट नहीं है। इन्फ्लेशन इस इंटरेस्ट को खा जा रहा है और उसके बाद जो बच रहा है वो मेरा रियल रिटर्न है, वो मेरा रियल इंटरेस्ट है, which is seven percent, which is seven percent. समझ में आया आप लोगों को? तो ये जो यहाँ पे टेन परसेंट है ना, इसको बोलते हैं नॉमिनल इंटरेस्ट। इसमें जब इन्फ्लेशन का इंपैक्ट आ जाता है, उसके बाद जो बचता है उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं रियल इंटरेस्ट, उसको बोलते हैं रियल इंटरेस्ट। हे, समझ गए एवरीबॉडी, राइट? बस यही है यार। तो, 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 तो सर क्या इसका इंपैक्ट कहां पे आता है, आओ बताता हूं, सुनो। तो नॉमिनल इंटरेस्ट क्या होता है? Nominal interest is like gross interest, बराबर है। इसमें जब मैं इन्फ्लेशन का इफेक्ट हटा दूं तो मुझे मिल जाता है, हाँ, रियल में कितना अर्न किया वो मुझे मिलता है, called as the real interest, real interest जिसको अपन बोलते हैं नेट इंटरेस्ट, नेट इंटरेस्ट। समझ में आई बात? अपना एग्जाम्पल अगर मैं देखूं तो ये था मेरा टेन, इसमें मैंने तीन परसेंट का इन्फ्लेशन माइनस किया, मुझे मिल गया बचा हुआ सेवन परसेंट रियल इंटरेस्ट। समझ रहे हैं आप लोग? बेटर आप समझ लीजिए, समझ गए सर, कोई टेंशन नहीं है, इतना अपने को एकदम मस्त में क्लियर हो चुका है। अब कहना है सेम है, इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, sir nominal rate is equal to real rate plus inflation, बिल्कुल लिख सकते हैं sir. So nominal includes inflation, real excludes inflation. कहने का मतलब ये था पूरा आप लोगों को बताने के लिए कि nominal rate includes inflation, real rate excludes inflation. Hey, समझ गए? चल, तो अगर ये सिनारियो है, ये सिनारियो है, तो चलो फिर चलते हैं आगे, कहानी को और आगे बढ़ाएंगे। अब क्या होता है पता है क्या, मैं आप लोगों को बता देता हूं। देखो दो चीज होती है, दो चीज होती है, एक होता है कैश फ्लोज, दूसरा होता है Discounting factor. Discounting factor is based on interest rates, ये तो अपने को बचपन से पता ही है। ठीक है सर, पता ही है, अच्छी तरह से पता है। कैश फ्लोज दो तरह के होते हैं गाइस, कैश फ्लोज दो तरह के होते हैं। एक कभी-कभी वो देगा आपको nominal cash flows. Nominal cash flow का मतलब क्या हुआ? The cash flow is including depreciation, includes, uh, inflation, sorry sorry, it includes inflation. और दूसरा वो आपको दे सकता है real cash flows. Real cash flow क्या हुआ? करेक्ट, एक्सक्लूड्स इन्फ्लेशन। समझे? जब वो आपको, ध्यान से सुनना मेरी बात को, जब वो आपको नॉमिनल कैश फ्लो देगा तो आपको डिस्काउंटिंग फैक्टर कौन सा लेना है? Nominal discounting factor. जब वो आपको रियल कैश फ्लोज देगा तो आपको कौन सा डिस्काउंटिंग फैक्टर लेना है? नॉमिनल, रियल डिस्काउंटिंग फैक्टर। समझ में आया बेटा? बट सर कभी ऐसा दिया तो ऐसा दे सकते हैं, 101% उनका तो काम ही है आप लोगों को कंफ्यूज करना। सो, जब ideal situation, nominal cash flows, nominal discounting rate, and, and, and real cash flows, real discounting rate, ideal situation. But ऐसा जरूरी नहीं है ऐसा होगा। तो इन सच सिचुएशंस आपको क्या करना पड़ेगा, आओ बताता हूँ। कन्वर्जन करना पड़ेगा ऑफ कैश फ्लोज, मतलब nominal to real, real to nominal. तो कैसे करेंगे? सो, समझो आपको नॉमिनल कैश फ्लो फाइंड करना है, उसने आपको रियल कैश फ्लोज दिया है, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे करेक्ट इन्फ्लेशन रेट के साथ, आप मल्टीप्लाई करेंगे उसमें इन्फ्लेशन रेट के साथ। तो से फॉर एग्जांपल इन्फ्लेशन रेट है 5%, so nominal cash flows will be real cash flows, ये गिवन है, इनटू 1.05। तो इधर अपने को लिखना है तो पूरा लिख सकते हैं भाई, 1 प्लस इन्फ्लेशन रेट। मैथमेटिकली आप लोगों को स्टार्टिंग में भी बता चुका हूँ मैं ये चीज। So real cash flows into 1.05, ये ईयर 1 का हुआ तो ईयर 1 इधर आ जाएगा। अब इन्फ्लेशन तो बढ़ते जाएगा। सपोज आज ये 100 रुपए का है, हमारे कंट्री में इन्फ्लेशन है 10 रुपीज, तो ये 110 का हो जाएगा।
और एक साल बाद मतलब दो साल बाद हमारे यहाँ पे इन्फ्लेशन होता है एट परसेंट, ठीक है ना, फर्स्ट ईयर का टेन परसेंट, सेकंड ईयर का एट परसेंट, तो हंड्रेड एंड टेन के ऊपर और एट परसेंट लगेगा। अभी अंडरस्टैंडिंग, बस वैसा ही कुछ यहाँ पे भी होने वाला है ना। से ईयर टू है तो रियल कैश फ्लोज जो भी है वो into one point zero five, suppose zero five ही है तो raise to two, raise to two आ जाएगा। समझ में आई बात? समझो ईयर थ्री हुआ तो real cash flows into one point zero five raise to three हो जाएगा। तो अगर समझो आपको, हेलो, अगर समझो आपको रियल कैश फ्लोज दिया है और आपको इन्फ्लेशन रेट दिया है तो क्या आप नॉमिनल कैश फ्लोज कैलकुलेट कर सकते हैं क्या? यस बरखुरदार, कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। There's no doubt as about as that. There's no doubt as about as that. समझ गए? Got it? Done. Sir कभी उल्टा हुआ तो एग्जैक्टली समझो आपको रियल कैश फ्लोज फाइंड करना है, no problem sir, nominal cash flows upon one plus inflation rate raise to n number of years. So nominal cash flow दस हजार है upon one plus zero point zero five raise to one, ten thousand upon one plus zero point zero five raise to two. ऐसे करके आप जी हाँ रियल कैश फ्लोज भी कैलकुलेट कर सकते हो। आओ अब अपने नोट्स के ऊपर आ जाओ, अब अपने नोट्स के ऊपर आ जाओ। ये देखो, real cash flows without inflation plus inflation effect is nominal cash flows. ये तो अपने को अभी पता चल ही गया। नेट रिटर्न है मेरा, रियल कैश फ्लो मतलब नेट मेरे पास कितना बचा। If real cash flows are given then convert it into nominal cash flows. कैसे? By multiplying it by the inflation rate. If multiple real cash flows are given, convert the nominal cash flows into real cash flows into 1 plus inflation rate raised to n years. All years. समझ में आ गई आपको बातें? 150 फिर जो भी इन्फ्लेशन रेट है अपने को मिल गया नॉमिनल कैश फ्लोज। बट हो सकता है कभी-कभी आप लोगों को, ये ना वैसे मैंने एडवांस कैपिटल बजटिंग में भी बताया, वापस से बताता हूं कि हो सकता है आप लोगों को डिस्काउंटिंग फैक्टर भी अलग-अलग दिया हो। सो ध्यान रखना, one plus nominal interest rate is equal to, देखिए ये तो अपने को पता ही है ना, nominal interest rate is equal to real interest rate plus inflation. But जब अपन लोग इसको मैथमेटिकली प्रेजेंट करेंगे तो कैसे करेंगे? One plus Nominal interest rate is equal to, is equal to, uh, 1 plus real interest rate into 1 plus inflation rate, जो मेरा यहाँ पे है। आगे अब समझो क्वेश्चन में आपको, समझो क्वेश्चन में आपको नॉमिनल इंटरेस्ट रेट दिया है, समझो क्वेश्चन में आपको इन्फ्लेशन रेट दिया है, तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे रियल इंटरेस्ट रेट? तो अपन बोलेंगे therefore real interest rate is equal to क्या, 1 plus nominal interest rate, 1 plus nominal interest rate upon 1 plus inflation rate, बराबर है the whole minus 1, the whole minus 1 कर देंगे, हो गया अपना काम। Got it guys? Got it sir, done. और सर समझो उल्टा करना हुआ तो भी कर सकते हैं अपन, अभी नॉमिनल रेट के लिए तो ये है ही अपने पास, बस ये टोटल उसमें से माइनस वन कर दो। So nominal interest rate will be 1 plus real interest rate, 1 plus inflation rate minus 1, minus 1। हाँ भाई समझ में आ गया आप लोगों को। तो क्वेश्चन आपको जो भी दे एंड में अपने को ये चाहिए बॉस, कैश फ्लोज और डिस्काउंटिंग फैक्टर सेम होना चाहिए, एक नॉमिनल तो दूसरा भी नॉमिनल, एक रियल तो दूसरा भी रियल। अगर एक नॉमिनल और दूसरा रियल है तो हमारे को कन्वर्जन करना आता है। समझ गए? विद दिस डिस्काउंटिंग फैक्टर वाले जो भी चीजें हैं वो सारे मैंने इंक्लूड कर ली। फॉरेन करेंसी में अगर हुआ और फॉरेन करेंसी में रिस्क प्रीमियम ऐड करना है वो मैंने स्टार्टिंग में ले लिया था। रियल डिस्काउंटिंग रेट है, नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है, रियल कैश फ्लो है, नॉमिनल कैश फ्लो है, उसको अंदर अंदर कैसे फॉर्मूला से प्ले करके एक लेकर आना है वो मैंने बता दिया है। अब मैं एक लास्ट मेरा एस्पेक्ट बचता है वो है करेक्ट कि मेरा एक साल बाद 2 लाख डॉलर आने वाला है, वो चलेगा मेरे को, एक साल बाद मेरा 2 लाख डॉलर मेरे पास आने वाला है, राइट। तो उसको मैंने डिस्काउंट कर दिया ये सब डिस्काउंटिंग फैक्टर लेके। 2 साल बाद और डॉलर आने वाला है, 3 साल बाद और डॉलर आने वाला है, उसको मैं प्रेजेंट वैल्यू पे लेके आ गया मेरे ये सब डिस्काउंटिंग फैक्टर्स के साथ। समझ गया सर, वो बात समझ गया, बट अब वो डॉलर आने वाला है, मेरे को तो आज की तारीख में देखना है कि मेरे रुपीस के टर्म्स में कितना है। आज का डॉलर आने वाला हो तो आज के स्पॉट रेट पे मैं कन्वर्ट कर लूँ, बट ये डॉलर तो 2 साल बाद 3 साल बाद आने वाला है, उसके लिए मैं यूज करूँगा परचेजिंग पावर पैरिटी और I can also use interest rate parity based on the question में क्या इन्फो गिवन है। अब अपना जो मॉड्यूल है उसमें क्वेश्चन में चीजें जो दी हुई है वो दी हुई है रिलेटेड टू, वो दी हुई है guys related to inflation. So I can calculate forward rate कैसे यार, अपने फॉरेक्स का भी, अ, अ, किया हुआ है, अ, रिवीजन लेक्चर, वहाँ से उठा लो। So what it is, forward rate is equal to spot into 1 plus inflation upon 1 plus inflation, variable currency and base currency. For detailed discussion forex का रिवीजन। चलो, to make comparison of cash flows it should be in same currency, सीधी सी बात है। तो one dollar equal to rupees eighty, if cash flows are dollar five hundred then it can be converted into INR एक सेकंड में, पाँच सौ into eighty forty thousand, but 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 और उल्टा भी कर सकते हैं अपन लोग, if cash flows are eighty thousand it can be converted into dollar also, but अगर एक साल के बाद का हुआ तो क्या, इसके लिए ये यूज हुआ जा रहा है। Cash flows from different countries are to be converted into a common currency, and for that projects are of multiple years, we need forward rate of future years for which we use PPP, purchasing power parity. आज 80 है, एक साल बाद कितना होगा? 1.1 raised to 1 upon 1.1 raised to 0, 1.06, क्योंकि यहाँ पे इंडिया का इन्फ्लेशन रेट दिया है 10%, यूएसए का इन्फ्लेशन रेट दिया है 6%। एकदम अच्छी तरह से समझ गए सर। दो साल के बाद का रेट क्या होगा, क्योंकि मेरे को दो साल के बाद के भी डॉलर को आज के रेट पे कन्वर्ट करना है। 80 into one point one square upon one point zero six square. फिर वैसा अब मेरे पास दो ऑप्शन है। देखो अगर मैं 80 को ही लेके चलता हूं ना, तो I can also write this as 80 into one point one raise to three, 80 into one point one raise to एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, रेस टू थ्री, ऐसे अपन भी कर सकते हैं। इधर रेस टू थ्री ऐसे भी कर सकते हैं अपन, अपॉन 1.06 रेस टू थ्री ऐसे भी कर सकते हैं अपन, या जो लास्ट वाला है उसको ले लो और फिर उतना मल्टीप्लाई करो, मैथ्स है तो I think पता है। तो using PPPP first we will convert it into forward rate for all years. Above forward exchange rates convert cash inflow into common currency required. आज का रेट का करेंसी भी आ गया, जो चाहिए करेंसी वो फॉरवर्ड रेट यूज करके। आज का रेट का डिस्काउंटिंग भी आ गया, बस उसको लेकर आओ प्रेजेंट वैल्यू पे एंड आईएफएम का सम कंप्लीट कर दो, खत्म, नो प्रॉब्लम। जो मैंने आप लोगों को सब चीजें बताई ना वो ही बस यूज करनी है। कोई भी सम ले लो अभी तुम लोग बिंदास, तुम लोग सॉल्व कर पाओगे। अब चलते हैं अपन लोग इसके लास्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर है, and that is raising of funds through GDRs, global depository receipts. अगर आप लोग को इस चैप्टर का भी थ्योरी चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पहले बोला है, let me know, चलो, सो अब है raising of funds through, uh, GDRs. तो इसका एक आप लोगों को स्टेप फॉलो करना है और उसी के नीचे मैंने एक आईसीआई का मॉड्यूल का सम ले लिया है। If you are able to solve it then, uh, आराम से ये सिस्टम क्रैक हो जाएगा। अभी एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जीडीआरस का। GDR means global depository receipts, जहाँ से पैसा रेज किया जाता है by Indian companies outside India. तो से for example Infosys is a very good company doing superbly in India, और उसका डिमांड आया अमेरिका के इन्वेस्टर्स का। अमेरिका के इन्वेस्टर्स बोलते हैं कि यार देखो, इन्फोसिस को फोन करके बोलते हैं यार देखो तुम्हारे को पैसों वैसों की जरूरत पड़े तो हमारे से ले लो, हम भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं, हम इंडिया में आके डायरेक्टली शेयर मार्केट के थ्रू इन्वेस्ट नहीं कर सकते, तो हम वहाँ पे आके, तुम यहाँ पे आ जाओ, हमारे यहाँ पे लिस्ट करो अपनी कंपनी को, हम तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहेंगे। तो इन्फोसिस वाला बोलता है अरे वाह ये तो बहुत अच्छी बात है। तो उन्होंने बोला चलो let's do it, and how will it be done? Through global depository receipts. So यहाँ पे अभी क्या होता है कि आपको सबसे पहला कितना पैसा रेज करना है। भाई आप लिस्ट करोगे मार्केट में अपने आप को, तो आपको जब पैसा चाहिए होगा और आप उसको आप कहीं पे यूज करने वाले अपने बिजनेस में तो ही होगा। सो, कितना आपको पैसा चाहिए, तो से फॉर एग्जाम्पल मेरे को कोई बोलता है कि यार मेरे को तो अभी यही जो एग्जांपल है यहाँ पे इधर लिखा है कि भाई they need dollar eight point eight two million US dollars, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे अपन लोग जा रहे हैं लिस्ट करने को तो हर एक चीज डॉलर में ही होगी, सीधी सी बात है। तो मेरे को वो बोलता है कि यार सर 8.82 मिलियन डॉलर चाहिए हमारे को। तो इन्फोसिस वाला जाता है वहाँ पे अमेरिका में और बोलता है कि मेरे को 8.82 मिलियन डॉलर चाहिए। तो उसने बोला देख तेरे को अगर 8.82 मिलियन डॉलर चाहिए तो तेरे को रेज ज्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि जो पैसा आएगा उसमें से 4 टका तो इशू एक्सपेंसेस निकल जाएगा। बोला अच्छा ये बात भी सही है, तो तेरे को है ना सुन, तेरे को है ना रेज करना पड़ेगा 8.82, 8.82। सो 8.82 इंटू 100 डिवाइड बाय 96 आता है 9.1875। समझ रहे हो तुम लोग, 9.1875 फॉर एग्जाम्पल। तो ये 8.82 मिलियन डॉलर के लिए देखो यहाँ पे आ गए अपन लोग। अच्छा इस क्वेश्चन में 2% है, ओके, तो इस क्वेश्चन में 2% है, तो चलो ना इस क्वेश्चन को ही साथ साथ में सॉल्व कर लेते हैं, राइट। तो ये 8.82 है, मतलब ये 98 रिप्रेजेंट करता है बेटा, तो 2 मतलब 100, तो 100 कितना, तो 8.82 into 100 divide by 98 and it is dollar nine million. तो हम बोलेंगे उनको कि हमको डॉलर नाइन मिलियन रेज करना है, उसमें से 2 टका इश्यू एक्सपेंसेस कट हो जाएगा, नेट मेरे हाथ में आ जाएगा डॉलर eight point eight two million. अच्छा अब मैं इसको कैसे रेज करने वाला हूँ, थ्रू जीडीआर। जीडीआर का मतलब है ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट। और मैं आपको एक बात बता दूँ, मेरा एक जीडीआर में मेरे 2 शेयर्स होंगे, ठीक है ना। मैं आपको जीडीआर रेज करके दूँगा, बट एक जीडीआर में आपको मेरे 2 शेयर्स मिलेंगे।
इन्वेस्टर्स बोलते हैं नो प्रॉब्लम, डन। तो एक जीडीआर के लिए दो shares is what we will be giving. अब डॉलर नाइन मिलियन मेरे को रेस करना है। अब अगर मेरे को इतना सारा रेस करना है तो मैं कितने शेयर्स इशू करूँगा and all of that has to be decided. तो वो सब यहाँ पे देखो दिया है। Expected market price per share of per share at the time of issue of GDR is rupees thirty and issue price will be at ten percent discount. मतलब अब समझना इसको लॉजिकली, देखो एक जीडीआर में क्या बोला मैंने, एक जीडीआर में दो शेयर्स मिलेंगे, एक शेयर का है रुपीज थ्री सिक्सटी, तो दो शेयर का कितना, तो मल्टीप्लाई बाय टू शेयर्स, तो दो शेयर का seven twenty, but they are being issued at discount. हम लोग इनको एट डिस्काउंट इशू करना चाहते हैं। कितना, टेन परसेंट का हम डिस्काउंट इशू करना चाहते हैं, मतलब कितने का हुआ एक GDR, seven twenty minus ten percent six forty eight, इसमें दो शेयर्स मिल जाएँगे। So one GDR is equal to rupees six forty eight. क्या आप लोगों को ये बात समझ में आ गई गाइस? तो ये देखो इधर इनका आ रहा है क्या सिक्स फोर्टी एट, ये देखो आ रहा है इनका सिक्स फोर्टी एट, समझे? डन। तो सुनो, मुझे एक जीडीआर से, हेलो, मुझे एक जीडीआर से रुपीज सिक्स फोर्टी एट मिलने वाला है, रुपीज सिक्स फोर्टी एट मिलने वाला है, बराबर बराबर। आज, आज की तारीख में कन्वर्जन रेट कितना है, तो उन्होंने देखो दिया हुआ है कि conversion rate today is, is, is I N R U S D seventy two. मतलब अगर मैं इसको रुपीज सेवेंटी टू के टर्म्स में डिवाइड करूँ अपने उसके लिए, तो एक जीडीआर से मुझे कितना मिल जाएगा पैसा, तो कहना इसे six forty eight divide by seventy two and this will be dollar nine, dollar nine मिलेगा। तो अब सुनो, मेरे को तो टोटल डॉलर नाइन मिलियन चाहिए, एक जीडीआर से डॉलर नाइन मिलेगा, तो therefore can I से one million GDR are to be issued, are to be issued. ये क्वेश्चन के थ्रू आप लोगों को पूरा मैंने बता दिया। ये देखो one million GDR to be issued, क्योंकि क्वेश्चन में पूछता है वो compute the number of GDR to be issued and अब कॉस्ट ऑफ जीडीआर। तो देखो कॉस्ट ऑफ इक्विटी अपने को फाइंड आउट करने को आता ही है भाई, बराबर है। बस तो यहाँ पे यही वाला फॉर्मूला यूज करना है, K E is equal to D one upon P zero plus G. Sir D one क्या है, ये लोग ने दिया हुआ है, दिया हुआ है, ये देखो dividend is expected to be paid at the rate of twenty percent, growth rate twelve percent, expected dividend ही बोला है ट्वेंटी परसेंट। सो अपन लोग बोलेंगे भाई D one is equal to, देखो फेस वैल्यू कितना है बेटा, हेलो फेस वैल्यू कितना है, Face value is 100, so rupees 100 का 20% मतलब रुपीज 20 का डिविडेंड, बट एक जीडीआर में दो शेयर है तो मल्टीप्लाई बाय 2 शेयर्स, तो बेसिकली रुपीज 40 का डिविडेंड। तो 40 अपॉन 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 P zero. P zero क्या होता है? Can I से मार्केट प्राइस, uh, पर शेयर, करेक्ट? अब सुनो यहाँ पे देखो वो लोग ने क्या बोला है के किधर गया? हाँ, अभी यहाँ पे ये लोग ने बोला है भाई कि फ्लोटेशन कॉस्ट 2% है, सो कैन आई से ये जो यहाँ पे 648 आया है, ये जो यहाँ पे 648 आया है, इसमें ये पूरा पैसा मेरे पास आएगा क्या? नहीं, 2% डिस्काउंट हो जाएगा। तो 648 माइनस 2% कितना होता है देखो, इट इज 635.04 प्लस 12%, तो 40 डिवाइड बाय 635.04 प्लस 0.12, ये हो जाता है टोटल सब मिला के 18.30%, 18.30%। तो ये दो ही चीज फाइंड करनी थी, 1 मिलियन एंड 18.30%। अब मैंने आप लोगों को क्वेश्चन के फ्लो फ्लो में समझाया, अभी आप लोगों को यहाँ पे फॉर्मूला के टर्म्स में देखना है तो देख लो। देखो वो आपको नेट रिसिप्ट देगा, उससे आपको ग्रॉस रिसिप्ट फाइंड करनी है, ये गिवन होगा, इससे आप ये फाइंड कर लोगे। एक बार आपको पता चल गया भाई ग्रॉस रिसिप्ट कितना है, डॉलर नाइन मिलियन, अब आपको कन्वर्ट करना है उसको कि भाई कितने अपने को, अ, जीडीआर इशू करने पड़ेंगे। अभी आ जाओ स्टेप 2 के ऊपर। स्टेप 2 आपको क्या बोलता है कि भाई एक जीडीआर का कितना वैल्यू हमको बताओ तो सही, तो पता चलेगा कितना हम लोग को जीडीआर इशू करना पड़ेगा। सो एक जीडीआर में दो शेयर, दो शेयर का अपन लोग वैल्यू फाइंड कर लेंगे, बट वो भी डिस्काउंटेड रेट पे, तो वो डिस्काउंट माइनस करके जो वैल्यू आता है उसको ही कन्वर्ट कर देंगे अपन लोग डॉलर के टर्म्स में। We will come to know number of GDRs to be issued, और अपने को अगर कॉस्ट ऑफ जीडीआर कैलकुलेट करना है तो फॉर्मूला है D one upon P zero plus G, G given होगा, डी वन गिवन होगा, मतलब एक शेयर का, तो अब दो शेयर है तो दो से मल्टीप्लाई करना है, एंड पी जीरो याद रखना जो अपना फाइनल अमाउंट आ रहा है उस पे 2% माइनस हो जाएगा फ्लोटेशन कॉस्ट, वो अपना नेट मार्केट प्राइस आता है। Okay, with this we complete the concept of raising of funds through GDRs. अब बाकी के मास्टर सम्स है, आप लोग आप आराम से सॉल्व कर पाओगे इसको based on all the information that we have had. ठीक है, चलो अच्छा लगा हो लेक्चर तो जरूर लाइक शेयर जरूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, कलीग्स के साथ, जूनियर्स के साथ, so that they can also benefit and, uh, will be helpful to definitely me as well. Okay, और कुछ आप लोग की तरफ से चाहिए तो let me know in the comments box. Uh, बहुत जल्द मैं सोच रहा हूं कुछ चीजें और लाने की for this subject so that you can excel with great marks. Any guesses? You can write in the comment box. Till then, time for me to say hasta la vista. Notes आपको telegram channel से मिल जाएंगे या Magic book होगा आपके पास तो well and good. Bye bye, keep smiling, take care, thank you.